Hi friends, welcome to my YouTube channel. आज मैं लेके आई हूँ गेहूँ के आटे और आलू से बनी हुई बहुत ही टेस्टी मज़ेदार नाश्ते की रेसिपी। इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है, तो चलिए फिर बनाते हैं। तो यहाँ पे हमने एक बाउल ले लिया है। इसमें हम क्या करेंगे, एक से डेढ़ कप के करीब गेहूँ का आटा लेंगे। जो आप घर पे यूज करते हो ना, बस वही हमें गेहूँ का आटा लेना है। तो यहाँ पे हमने डेढ़ कप गेहूँ का आटा लिया है। अब हम इसमें स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। अब हम इसमें आधी चम्मच जीरा डालेंगे। अब हम इसमें एक से दो चम्मच के करीब कसूरी मेथी डालेंगे। तो इसे हल्का सा हाथों से क्रश कर लें। अब हम इसमें दो चम्मच के करीब oil डालेंगे। इससे नाश्ता जो है ना क्रिस्पी बनेगा। इसे हाथों से हल्का सा मिक्स कर लेते हैं। तो ये देखिए, हमने इसे हाथों से मिक्स कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसमें दो चम्मच आटा जो है ना अलग से निकाल लेंगे। इसका हम बाद में यूज करेंगे। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए डो को बना के तैयार करेंगे। तो इकट्ठा एक साथ पानी ना डालें, थोड़ा-थोड़ा पानी डालें और डो को बना के तैयार कर ले। तो जैसे पूड़ी के लिए डो बनाते हैं ना, वैसे ही हमें बनाना है। तो देख सकते हैं हमने डो को बना के तैयार कर लिया। इसे हम ढक के साइड में रख देते हैं। तो यहाँ पे हम दूसरी तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने चार उबले हुए आलू लिया है, इसे हमने ग्रेट कर लिया है। आप चाहे तो इसे मैश भी कर सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, इसमें बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे। तो यहाँ पे हमने दो बारीक कटा हुआ प्याज लिया है। तो इसमें हम आधा प्याज डालेंगे, आधा हम बचा के रखेंगे। स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। नमक हमने पहले भी डाला है, तो उस हिसाब से नमक डालिए। अब हम इसमें आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, आधी चम्मच सांभर मसाला और आधी चम्मच गरम मसाला पाउडर डालेंगे। आप इसमें अपने मनपसंद कोई भी मसाला डाल सकते हैं। अब हम इसे मिक्स कर लेते हैं। तो आलू को अच्छे से हाथों से मिक्स कर लीजिए ताकि मसाले जो है ना आलू के साथ मिक्स हो जाए। तो ये देखिए, हमने आलू को मिक्स कर लिया है। आलू को भी हम साइड में रख देते हैं। यहाँ पे जो हमने आटा बचा के रखा था ना, उसमें हम क्या करेंगे, एक चम्मच के करीब सफ़ेद वाली जो तिल होती है वो डालेंगे और इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए हम बैटर को तैयार करेंगे। तो ये बैटर हमें थोड़ा सा रखना है, तो इकट्ठा एक साथ पानी ना डालें, थोड़ा-थोड़ा पानी डालें और बैटर को तैयार कर लें। ध्यान रहे इसमें लम्स ना रहे। तो देख सकते हैं बैटर हमारा तैयार है। बस ऐसे ही रखना है हमें बैटर को।
तो इसे अब साइड में रख देते हैं। अब हम क्या करेंगे, आटा जो हमने गूंद के रखा था ना, उसे हल्का सा पहले मिला लेंगे। तो हाथों से इसे हल्का सा मिला लीजिए और फिर हम इसे दो भाग में डिवाइड कर लेंगे। तो आटे को दो पार्ट में डिवाइड कर लीजिए। अब हम एक भाग को उठाएँगे और हम इसकी रोटी बना के तैयार करेंगे। तो चलिए हम रोटी बनाना तैयार करते हैं। तो इसे हाथों से पहले अच्छे से गोल करेंगे, फिर हम इस पे ऊपर से थोड़ा सा सूखा आटा छिड़केंगे ताकि ये बेलने के टाइम ना चिपके ना। तो इसके ऊपर हल्का सा सूखा आटा छिड़क दीजिए और फिर जैसे रोटी बेलते हैं वैसे हमें रोटी बनाना है। बस ये रोटी हमें थोड़ा सा बड़ा बनाना है, लेकिन इसे पतला ही रहने दीजिएगा, ज़्यादा मोटा मत बनाइएगा। तो देख सकते हैं एक बड़ी सी रोटी हमने बना के तैयार कर ली है। अब हम क्या करेंगे, इसमें हरी चटनी डालेंगे। तो आपके पास अगर हरी चटनी हो तो आप डालें, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। तो एक से डेढ़ चम्मच के करीब हमने इसमें हरी चटनी डाला और इसे अच्छे से रोटी के ऊपर फैला लिया है। अब हम इसमें एक से डेढ़ चम्मच शेजवान चटनी डालेंगे। अगर आप, आपके पास शेजवान सॉस ना हो तो आप नॉर्मली कोई भी सॉस या फिर केचप ले सकते हैं। अब हम इसके ऊपर आलू वाला जो स्टफिंग हमने बना के तैयार किया था ना, वो डालेंगे। तो दो से तीन चम्मच इसमें स्टफिंग डालिए और इसे अच्छे से चारों तरफ से इक्वली हम रोटी के ऊपर फैला लेंगे। और जो हमने प्याज बचा के रखा था ना, उसको ऐसे हल्का सा हल्का ऊपर से डालेंगे। तो अब हम क्या करेंगे, एक साइड से उठाएँगे और इसे हल ऐसे दबाते हुए इसे अच्छे से चिपका देंगे। ध्यान रहे इसमें एयर ना रहे, तो इसे हाथों से अच्छे से चिपका दीजिए। तो ये देखिए हमने चारों तरफ से अच्छे से बंद कर लिया। अब हम हाथों से ही इसे अच्छे से फैलाएंगे ताकि ये चारों तरफ से इक्वली हो जाए। तो इसे हल्का सा पतला कर लीजिए ताकि जब ये फ्राई होना तो ये कच्चा ना रहे। तो देख सकते हैं इसे हमने सेट कर लिया है। अब हम इसमें कट लगाएंगे। तो दो इंच के करीब हम इसमें कट लगाएंगे। आप इसमें जैसा चाहे थोड़ा छोटा थोड़ा बड़ा कट कर सकते हैं। तो ये देखिए हमने दो दो इंच छोड़ के ऐसे कट कर लिया। अब हम एक एक करके उठाएंगे और इसे प्लेट में रखेंगे। हाथों से इसे हल्का सा चपटा भी कर सकते हैं। तो सारे नाश्ते को प्लेट में निकाल लीजिए।
देखिए हमने सारे नाश्ते को प्लेट में रख दिया है। अब हम क्या करेंगे, हमने जो आटे वाला घोल बना के तैयार किया था ना, उसे हल्का सा मिला लेंगे, तो क्योंकि ये अंदर गाढ़ा हो जाता है। अब हम एक एक नाश्ते को उठाएंगे, आटे वाले में इसे डीप करेंगे और फिर हम इसे फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे हमने तेल गर्म होने के लिए रख दिया है। तेल अच्छा सा गर्म है। तेल जब गर्म हो जाए तो गैस को मीडियम कर दें और एक एक नाश्ते को इसमें डालें। तो एक नाश्ता लीजिए, इसे आटे वाले घोल में डीप कीजिए और एक्स्ट्रा जो इसमें आटा लगा रहे उसे निकाल दीजिए और फिर गरम-गरम तेल में हम इसे डालेंगे। तो ध्यान से सावधानी से डालें। तो एक बार में तेल में जितना नाश्ता आएंगे उतना डालेंगे। एक साइड से दो मिनट के लिए सिकने देंगे। तो देख सकते हैं नीचे से जो है ना इसका कलर चेंज हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे, एक एक करके नाश्ते को पलट देंगे और दूसरी साइड से भी हमें दो से तीन मिनट के लिए मीडियम आंच पर ही फ्राई करना है। तो तेज़ आंच पर इसे फ्राई ना करें, नहीं तो ये जल जाएगा और अंदर से कच्चा रह जाएगा। तो मीडियम आंच पर ही इसे दो से तीन बार ऐसे उलट पुलट के फ्राई कर लीजिए। तो देख सकते हैं नाश्ते में बहुत ही अच्छा सा कलर आ गया है। तो बस अब हम क्या करेंगे, इसे प्लेट में निकाल लेंगे। तो एक एक नाश्ते को प्लेट में निकाल लीजिए और बचे हुए नाश्ते को हमें ऐसे फ्राई कर लेना है दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन होने तक। तो ऐसे ही एक एक करके डीप करते जाइए और तेल में डालिए। तो गर्मा गर्म गेहूं के आटे का नाश्ता बनके तैयार है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपके घर में सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। बच्चे हुए बड़े सबको पसंद आता है ये रेसिपी और इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। खाने में ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो अगर आपको ये रेसिपी मेरी अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ, तब तक बाय बाय।